हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कंचन शर्मा और मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं नवरात्रि व्रत स्पेशल Sabudana vada की रेसिपी। इसके साथ ही मैं आपके साथ शेयर करूंगी व्रत में खाने वाली हरे धनिया की चटनी की रेसिपी। तो चलिए आज की हमारी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें बड़ा बनाने के लिए साबूदाने को भिगोना होगा। तो उसके लिए हमने यहाँ पर बाउल में हाफ कप साबूदाना लिया है। अगर आप इससे ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर एक कप भी ले सकते हैं। और अब हम इसमें पानी डालकर अच्छे से धो लेंगे। तीन चार पानी से हमें इसे अच्छे से धोना है। तो देखिए हमने इसे अच्छे से धो लिया है और अब हम इसमें पानी डालकर इसे भिगोएंगे। तो यहाँ पर साबूदाने से जो है हाफ इंच ऊपर पानी रहनी चाहिए। देखिए इस तरीके से हमें जो है पानी डालकर इसे तीन से चार घंटे के लिए रख देना है ताकि साबूदाना जो है अच्छे से अंदर तक फूल जाए। तो यहाँ पर देखिए पूरे चार घंटे बाद आप देख सकते हैं साबूदाना जो है कितने अच्छे से फूल गया। मैं आपको एक दबा कर दिखाती हूँ। देखिए कितने इजी ये दब रहे हैं। तो हमारा साबूदाना काफ़ी अच्छे से फूल चुका है। तो इसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। देख सकते हैं एक एक दाना बिल्कुल मोती के जैसा खिला खिला है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ कप भुनी हुई मूंगफली का दरदरा पाउडर, इसे हम डाल देते हैं। और अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च और हमने हाफ इंच अदरक के टुकड़े को कद्दूकस करके लिया है, इसे हम डाल देते हैं। तीखा आप अपने अकॉर्डिंग बढ़ा भी सकते हैं। और हाफ टी स्पून यहाँ पर जीरा डाल देते हैं। और दो टेबल स्पून हम यहाँ पर डालेंगे बारीक कटी हुई हरे धनिया की पत्ती। और यहाँ पर वन फोर टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर, अगर आप खाते हैं तो इसे ऐड करें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पर हम एक उबला हुआ आलू डालेंगे, तो इसे हम इस तरीके से कद्दूकस करके डाल देते हैं। और इसके बाद अब हम ऐड करेंगे यहाँ पर स्वाद अनुसार सेंधा नमक। हम व्रत के लिए बना रहे हैं तो हम यहाँ पर सेंधा नमक का ही इस्तेमाल करेंगे। और यहाँ पर बड़े को चटपटा बनाने के लिए one teaspoon lemon juice add करेंगे। और इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है जब तक कि सारी चीज़ें जो है अच्छे से मिक्स ना हो जाए। तो यहाँ पर हम इसे हाथों की सहायता से मिक्स कर लेते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स कर ले जब तक कि सारी चीज़ें जो है आपस में अच्छे से मिक्स ना हो जाए। तो ये हमारा बड़े बनाने के लिए मिक्स जो है बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो चलिए अब हम इससे बड़े बना लेते हैं। तो यहाँ पर हम थोड़े से हाथों में तेल लगा लेंगे, आप चाहे तो घी भी लगा सकते हैं। थोड़ा सा मिक्स हम हाथों में लेंगे और इसे हमें एक राउंड शेप देना है। इस तरीके से देखिए हमें एक गोला बनाना है। उसके बाद हम इसे हाथों से प्रेस करते हुए इसे चपटा बड़ा का आकार देंगे। देखिए इस तरीके से हमने जो है एक बड़ा बनाकर तैयार कर लिया है। इसी प्रकार से हम सारे बड़े बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको एक और बड़ा बनाकर दिखा देती हूँ। देखिए थोड़ा सा मिक्स हम हाथों में लेंगे।
और इसे हमें इस तरीके से राउंड शेप देना है और हथेलियों से हल्का सा प्रेस करेंगे तो ये हमारा जो है बड़ा बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसी प्रकार से हमने जो है सारे बड़े बनाकर तैयार कर लिए हैं और चलते हैं अब इन बड़ों को तलने की प्रोसेस में। तो यहाँ पर हमने बड़ों को तलने के लिए पहले से ही तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा तेल काफ़ी अच्छा गर्म है। तो यहाँ पर हम गर्म तेल में बड़ों को डाल देंगे और उसके बाद हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। और अब हमें बड़ों को मीडियम आंच पे तलना है ताकि बड़े जो है अंदर से अच्छे तक पक जाए। और इसे हम ऐसे ही पकने देंगे, हमें इसे अभी बिल्कुल भी नहीं पलटना है। जब तक ये नीचे की साइड से सुनहरा क्रिस्प ना हो जाए तब तक हम इसे नहीं पलटेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं धीरे धीरे जो है बड़ों में गोल्डन सा कलर आना शुरू हो चुका है। तो इसे हम इसे पलट लेते हैं और इसे हम दूसरी ओर से भी इसी तरीके से सिकने देंगे। तो आराम से इसे मीडियम आंच पर सिकने दें ताकि बड़े जो है अंदर से अच्छे से सिक जाए। और जब ये दोनों ओर से अच्छे से सुनहरा क्रिस्प हो जाएगी तब हम इन बड़ों को निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं बड़े कितने अच्छे से सिक गए हैं और बड़े जो है फूल भी गए हैं। तो इन बड़ों को हम निकाल लेते हैं, ये बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी प्रकार से हम बचे हुए बड़ों को भी तलकर तैयार कर लेंगे। तो सेम हमें इसी प्रोसेस से इन बड़ों को भी तलकर तैयार कर लेना है। देखिए तो सारे बड़े जो है हमने तलकर तैयार कर लिए हैं, देख सकते हैं। बहुत ही क्रिस्पी कुरकुरी हमारी ये बड़े जो है बनकर तैयार हुई है। और इन बड़ों के साथ हम सर्व करेंगे चटपटी व्रत वाली चटनी। तो चलिए फटाफट चटनी भी हम बना लेते हैं। तो यहाँ पर हम जार में डालेंगे एक मुट्ठी हरे धनिया की पत्ती और उसके बाद हम यहाँ पर ऐड करेंगे वन टेबल स्पून भुना हुआ मूंगफली। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, इसे ज़रूर ऐड करें। और वन फोर टी स्पून हम यहाँ पर डालेंगे जीरा, एक छोटा सा टुकड़ा हम यहाँ पर अदरक का डालेंगे, दो हरी मिर्च हम डालेंगे, तीखा आप अपने अकॉर्डिंग डालिएगा। और यहाँ पर हम अब ऐड करेंगे वन टेबल स्पून दही। अगर आपके पास दही ना हो तो आप यहाँ पर नींबू का रस भी डाल सकते हैं। और इस यहाँ पर हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार सेंधा नमक। और आप चाहे तो यहाँ पर एक टमाटर भी काट कर ऐड कर सकते हैं अगर आप व्रत में टमाटर खाते हो तो। तो चलिए इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये हमारा जो है हरे धनिया की चटपटी तीखी चटनी भी बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो चलिए अब हम इसे साबूदाने बड़े के साथ सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए फिर तैयार है आज की हमारी Navratri स्पेशल Sabudana vada और साथ ही हमने हरे धनिया की चटनी की भी रेसिपी शेयर की है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने व्रत उपवास के लिए। और कैसी लगी आज की हमारी ये रेसिपी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हो और मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरी नई वीडियोज़ की अपलोड की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.